गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital Swaroop Nagar Kanpur. आज मैं बात करूंगा gall bladder cancer के बारे में। ये gall bladder cancer की सीरीज है। आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि इस सीरीज को जरूर वॉच करें, पर्टिकुलरली इन नॉर्दर्न इंडिया जहां gall bladder cancer बहुत कॉमन प्रॉब्लम है। इसको नजरअंदाज करना उचित नहीं है। नाउ कैसे इसकी डायग्नोसिस की जाती है इसको समझिए जरा। नाउ जहां तक gall bladder cancer को पहचानने की बात है, उसको पहचानने के लिए अलग-अलग तरीके हैं, अलग-अलग स्टेप्स हैं। नंबर वन, जब आप डॉक्टर को दिखाने जाते हैं तो आपका फिजिकल एग्जामिनेशन किया जाता है। जो फिजिकल एग्जामिनेशन में हम देखते हैं कि अगर कोई इस तरह की अननेचुरल चीज है तो उसमें क्या मिलेगा। जो दाईं तरफ पसली के नीचे है इसमें गांठ महसूस होने लगेगी ऑन फिजिकल एग्जामिनेशन, जिसे हम कहते हैं लंप, कि लंप यहां पे महसूस है या गांठ महसूस हो रही, तो राइट हाइपोकॉन्ड्रियम में आपको लंप मिलेगा। That's number one. Number two, जो लिवर है यूजुअली हार्ड हो जाएगा, यानी हार्ड लिवर मिलेगा। नंबर तीन, आंख में पीलापन दिखाई देने लगेगा या जॉन्डिस दिखाई देने लगेगी। नंबर चार, ओवरऑल देखेगा कि आपका वेट बहुत लॉस हो गया है, इन कैकेक्सिया विजिबल हो जाएगा। इन आपसे अगर मैं सिम्टम्स की बात करूं तो खुजली बहुत ज्यादा होगी, उसके चलते पूरे शरीर में खुजली के निशान दिखाई देंगे, और अगर लेट स्टेज है तो पेट के अंदर पानी भी महसूस हो सकता है, जिसे कहते हैं असाइटिस। तो physical examination is the first step, जिससे हमें सस्पिशन होता है कि gall bladder में कोई प्रॉब्लम है या gall bladder में कोई इस तरह की या बड़ी बीमारी या कैंसर कोई डेवलप तो नहीं हो रहा है। नाउ द सेकंड स्टेज आती है ब्लड टेस्ट की। जो ब्लड टेस्ट है उसमें सबसे पहले हम चाहते हैं कि लिवर फंक्शन टेस्ट हो, ताकि क्लियर हो कि जॉन्डिस है कि नहीं है, इन अल्कलाइन फॉस्फेटेज बढ़ा हुआ तो नहीं है। That's number one. Number two, कुछ ट्यूमर मार्कर्स किए जाते हैं जैसे C A nineteen point nine, C E A and इस तरह के मार्कर्स करने की जरूरत पड़ती है। ये कहलाते हैं कैंसर ट्यूमर मार्कर्स। ये नंबर दो पर आते हैं जो ब्लड टेस्ट के रूप में होते हैं। नंबर तीन पर आती है इमेजिंग। जो इमेजिंग है उसमें सबसे पहला आता है अल्ट्रासोनोग्राफी। इन अल्ट्रासाउंड आज की तारीख में इंडिया में छोटी-छोटी जगह पर अवेलेबल है। मैं समझता हूं ऐसी कोई टाउनशिप नहीं होगी जिसके पॉपुलेशन जो है ना बीस हजार हो और अल्ट्रासाउंड की फैसिलिटी अवेलेबल ना हो। अगर ऐसा है तो ultrasound the best investigation and across the country जो अल्ट्रासाउंड है बहुत चीप इन्वेस्टिगेशन है। मैं समझता हूं कि इसकी कॉस्ट अप्रोक्सीमेटली वन थाउजेंड के आसपास या इसके आसपास ही होती है in most of the areas. Now एक अल्ट्रासाउंड होगा तो जो gall bladder cancer है वो इजीली पहचाना जाएगा या उसका जो एक इंडेक्स ऑफ सस्पिशन है वो हाई हो जाएगा। अगर ऐसा कुछ है तो नेक्स्ट स्टेप की जो जरूरत पड़ती है दैट इज सीटी स्कैन। जो सीटी स्कैन है वो इंडिकेट कर देता है कि gall bladder में गांठ है तो नहीं, है तो ये कहां तक फैली हुई है एंड इसके साथ में और क्या प्रॉब्लम है। नंबर तीन, कभी-कभी हमें एमआरआई या एमआरसीपी कराने की जरूरत पड़ती है उस चीज को कंफर्म करने के लिए। तो अगर हम इमेजिंग की देखें कि गॉल ब्लैडर की कैंसर की इमेजिंग में क्या रोल है, तो जो रोल है वो बेसिकली अल्ट्रासाउंड का है, सीटी स्कैन का है एंड एमआरआई का है। नंबर तीन पर आ, नंबर चार पर आता है एंडोस्कोपिक अल्ट्रासाउंड। जैसा अल्ट्रासाउंड ऊपर से किया जाता है, ऐसे ही एक जो है ना दूरबीन के थ्रू अंदर से भी किया जाता है। जो एंडोस्कोपिक अल्ट्रासाउंड है उसका काम है कि अंदर से जो ग्रोथ है उसको आइडेंटिफाई करे एंड अगर जरूरी है तो नीडल के थ्रू उसकी एफ एन ए सी भी की जा सकती है, जिसे कहते हैं fine needle aspiration cytology, and उससे कंफर्म किया जा सकता है कि कैंसर है कि नहीं है, और कैंसर है तो किस तरह का कैंसर है। तो endoscopic ultrasound is a newer modality, लेकिन ये इंफॉर्मेशन काफी ज्यादा देके चलती है। नाउ जब भी इस तरह का कैंसर होगा तो हमें एक्सटेंट देखने की जरूरत पड़ती है कि गॉल ब्लैडर का कैंसर कहां तक फैला हुआ है। उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट टूल हमारे पास होता है, दैट इज डायग्नोस्टिक लेप्रोस्कोपी। जो लेप्रोस्कोपी का एक एग्जामिनेशन है जिसमें यहां से कैमरे पास किए जाते हैं एंड अंदर के पूरे ऑर्गन्स को देखा जाता है। ये सर्जन्स करते हैं, ये क्लियर करेंगे कि कहां तक गॉल ब्लैडर का कैंसर फैला हुआ है और क्या इसको रिमूव करना पॉसिबल है। तो diagnostic laparoscopy and if needed तो उसी से गॉल ब्लैडर कैंसर को या गॉल ब्लैडर को निकाला भी जा सकता है। नाउ जैसा मैंने पहले कहा कि गॉल ब्लैडर जो कैंसर है वो बहुत तेजी से बाइल डक्ट में फैलता है। अगर बाइल डक्ट में फैलता है तो उसका असेसमेंट हमारे लिए जरूरी हो जाता है। उसको हमें असेस करना है तो हमारे पास में बहुत सारे टूल्स होते हैं। नंबर वन है जो हम ईआरसीपी कर सकते हैं, जिसे कहते हैं एंडोस्कोपिक रेट्रोग्रेड कोलेंजियो पेनक्रियाटोग्राफी। तो इसमें हम इसके अंदर डाई डाल के पूरे एक्सरेज ले सकते हैं कि गॉल ब्लैडर का कैंसर कहां कहां तक फैला हुआ, और अगर उसने कुछ रुकावट पैदा की है तो उसको ड्रेन करने के लिए हम स्टेंट भी लगा सकते हैं। <clears throat> नंबर दो पर आता है MRCP, that is basically magnetic resin, I mean MRCP is basically MR based cholangiopancreatography। ये नॉन इन्वेजिव इन्वेस्टिगेशन है और ये हमें पूरी की पूरी क्लैरिटी देता है कि गॉल ब्लैडर का कैंसर कहां तक फैला हुआ है, इन बाइल डक्ट में कहीं कोई इन्वॉल्वमेंट तो नहीं है। कभी-कभी हमें परक्यूटेनियस ट्रांसहेपेटिक कोलेंजियोग्राफी करनी पड़ती है यहां से इस चीज को देखने के लिए कि ब्लॉक कहां है और कितना है। कभी सर्जरी के दौरान इंट्रा ऑपरेटिव कोलेंजियोग्राम भी करना पड़ता है। तो बाइल डक्ट को अगर हमें एग्जामिन करना है गॉल ब्लैडर कैंसर में तो हमारे पास में ईआरसीपी, एमआरसीपी, पीटीसी और इंट्रा ऑपरेटिव कोलेंजियोग्राम की फैसिलिटीज होती हैं। ना कुछ और हमें इमेजिंग चाहिए इस चीज को जानने के लिए कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि गॉल ब्लैडर का कैंसर और भी दूर तक फैल गया है। अगर ऐसा है तो हमें पेट का सीटी चाहिए, चेस्ट का भी सीटी चाहिए, हमें लिवर का एक एमआरआई भी चाहिए, एंड एक्चुअली एक पेट स्कैन कराने की जरूरत है कि गॉल ब्लैडर का कैंसर गॉल ब्लैडर के अलावा और कहां तक फैला हुआ है। नाउ जब भी गॉल ब्लैडर कैंसर की बात होती है तो हमेशा क्वेश्चन स्टेजिंग पर आता है, क्योंकि स्टेजिंग ही डिटरमाइन करता है कि ट्रीटमेंट क्या होगा, एंड स्टेजिंग ही डिटरमाइन करती है कि इसका आउटकम क्या होगा।
नाउ स्टेज वन क्या है? स्टेज वन यह है कि जो गॉल ब्लैडर का कैंसर है, गॉल ब्लैडर की जो अंदर की लाइनिंग है या जो इनर लेयर है उसी तक सीमित है, बाकी जो गॉल ब्लैडर है पूरा का पूरा स्पेयर्ड है। तो नंबर वन स्टेज होगी, यानी जो कैंसर है वो गॉल ब्लैडर की अंदर की वॉल है उसी में स्पेयर्ड है। अगर ये है तो जो सर्जिकल ऑप्शन है वो सबसे अच्छा ऑप्शन है और इसको निकलवा दिया जाना चाहिए। जो स्टेज टू है, इसका मतलब यह है कि जो गॉल ब्लैडर का जो कैंसर है उसने गॉल ब्लैडर की पूरी की पूरी वॉल को इन्वेड कर लिया है, पूरी की पूरी जो है ना वॉल, यानी इनर लेयर आउटर लेयर पूरी वॉल को इन्वेड किया है, लेकिन ये गॉल ब्लैडर के बाहर नहीं फैला हुआ है। अगर ऐसा है तो वास्तव में इसको सर्जरी के जरिए से रिमूव करा दिया जाना चाहिए, यह बहुत अच्छा ऑप्शन है। नंबर तीन पर आता है स्टेज थ्री। जो स्टेज थ्री है कि जो गॉल ब्लैडर का कैंसर है उसने एक या एक से ज्यादा जो आसपास के ऑर्गन से उनको इन्वॉल्व कर दिया है, इन द सेंस कि लीवर को इन्वॉल्व किया है, बाइल डक्ट को इन्वॉल्व किया है, या ड्यूोडेनम को इन्वॉल्व किया है, या स्टमक को इन्वॉल्व किया है। तो नियर बाय ऑर्गन्स को भी इसने चपेट में ले लिया है एंड इट्स क्वाइट पॉसिबल कि आसपास की लिम्फ नोड्स भी इन्वॉल्व हों। इस तरह की जो प्रॉब्लम जब होती है तो जो सर्जरी होती है वो लिमिटेड ऑप्शन होता है। कुछ पेशेंट्स ऐसे होते हैं जिसमें रेडिकल कोलिसिस्टेक्टमी या एक्सटेंडेड कोलिसिस्टेक्टमी उनसे काम चल सकता है, लेकिन स्टेज थ्री में सर्जरी हमेशा मुश्किल हो जाती है। जो स्टेज फोर होता है इसका मतलब यह है कि गॉल ब्लैडर का जो कैंसर है वो आसपास तो फैला ही, लेकिन इसके अलावा जो गॉल ब्लैडर का कैंसर है वो लिवर में भी चला गया है, लंग्स में भी चला गया है, आंतों की जो झिल्ली है ओमेंटम उसमें भी आ गया है, पेट में असाइटिस भी आ गई है। अगर स्टेज फोर की डिजीज है तो इसमें सर्जिकल ऑप्शन नहीं है। इस पूरी की पूरी प्रॉब्लम में एक ही उपाय रह जाता है कि कीमोथेरेपी कराई जाए, बिकॉज रेडियोथेरेपी का भी कोई ऑप्शन नहीं बचता है। तो इसलिए स्टेज वन सर्जिकल ऑप्शन है, स्टेज टू सर्जिकल ऑप्शन है, स्टेज थ्री फिफ्टी परसेंट सर्जिकल है, फिफ्टी परसेंट नॉन सर्जिकल है, इन स्टेज फोर में सिर्फ नॉन सर्जिकल ऑप्शंस हैं। तो इसलिए जो स्टेज है गॉल ब्लैडर कैंसर की, दैट बिकम्स इंपॉर्टेंट। तो गॉल ब्लैडर कैंसर की स्टेज को समझने में, उसकी डायग्नोसिस के लिए जो मॉडलिटीज हैं उनको समझने में अगर ये वीडियो हेल्प करता है जरूर शेयर करें। मैं doctor V K Mishra from gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur. Thank you very much.